नमस्कार। धरती मेरी माता पिता आसमान, मुझको तो अपना सा लगे सारा जहान। दुनिया की सभी माताओं को आज मदर्स डे की हार्दिक शुभकामनाएँ। अगर हिंदू धर्म की नज़र से देखें तो धरती को माता का दर्जा दिया गया है। ऐसा इसलिए क्योंकि शास्त्रों में पृथ्वी को माँ कहा गया है। यही कारण है सनातन संस्कृति में सुबह उठते ही धरती को दाएँ हाथ से स्पर्श कर माथे लगाने की परंपरा रही है। इस नीति को विधान बनाकर धार्मिक रूप इसलिए दिया था ताकि मानव धरती माता के प्रति अपनी कृतज्ञता प्रकट करता रहे तथा उसको सम्मान करे। लेकिन आपने देखा है कि पिछले कई सौ वर्षों से पृथ्वी माता यानी प्रकृति के खिलाफ हम लोग रहे हैं, जबकि हम लोग धरती माता के ऋणी रहे हैं, परंतु हम लोग धरती माता का ऋण चुका नहीं पाए। और यही कारण है कि धीरे-धीरे इस पृथ्वी से, इस दुनिया से, इस दुनिया का मतलब ही पृथ्वी है, इस पृथ्वी से हमने बहुत सारे पेड़ काट डाले, हमने पृथ्वी माता का बहुत सारा नुकसान किया। और इसीलिए समय-समय पर पृथ्वी माता ये कहती रहती हैं कि आप लोग सतर्क रहिए, इस तरह से मत करिए कि जिससे आपका नुकसान हो। माँ कभी नहीं चाहती है कि उसके पुत्रों का नुकसान हो। इसीलिए पृथ्वी दर्द सहते हुए देखिए उसके कितने पेड़ों को, कितने लोगों को लोग मार काट करके, कितनी ज़्यादा अन्याय करके पृथ्वी माता हमेशा कहती है कि अच्छे से रहो, अच्छे से रहो, प्रकृति का सम्मान करो, लेकिन हम नहीं मानते हैं। इसी वजह से पृथ्वी माता रुष्ट भी होती है, लेकिन रुष्ट होने के बाद भी अपना सब कुछ वो देती रहती है। आज इस कोरोना जैसी महामारी में हमको सिर्फ पृथ्वी माता के कुछ अंगों के न रह जाने की वजह से दिक्कत हो रही है। अगर वही पीपल के पेड़, वही बरगद के पेड़, वही नीम के पेड़ आज उसी संख्या में इस पृथ्वी में होते जिनको हमने और आपने मिलकर के काट डाला, तो आज कृत्रिम ऑक्सीजन की आवश्यकता हमको बिल्कुल न पड़ती। हमें प्राकृतिक ऑक्सीजन से ही पर्याप्त ऑक्सीजन मिलती और हमें हॉस्पिटल की ओर न जाना पड़ता। आज चूंकि पूरी दुनिया में मातृत्व दिवस, माता दिवस मनाया जा रहा है, इसलिए मैं आप सबसे पुनः गुजारिश करना चाहता हूँ, एक बार पुनः आइए हम लोग सबको ही मिलकर संकल्प लें कि हमने जो गलतियाँ इसके पहले की, अब उस गलती को दोबारा नहीं करना है और हमें अब ज़्यादा से ज़्यादा इस पृथ्वी माँ को पेड़ देने हैं, इस पृथ्वी पर पेड़ लगाने हैं, ताकि हमें और हमारे बच्चों को जीवन भर पर्याप्त ऑक्सीजन मिल सके और हमें ऑक्सीजन के लिए किसी कृत्रिम या हॉस्पिटल या ऐसी चीज़ों का सहारा न लेना पड़े। एक बार पुनः आप सभी को एवं सभी इस दुनिया की माताओं को तहे दिल से मातृत्व दिवस की शुभकामनाएँ। हम चाहते हैं कि आप सभी माताओं के बच्चे जीवित रहें और प्रकृति उनकी मदद करे और आपका आशीर्वाद सदा उन पर बना रहे। देखिए, प्राचीन समय में घरों में गृहिणियाँ सुबह उठते ही घर के मुख्य द्वार के बाहर झाड़ू पोछा करती थीं। उसका एक बहुत बड़ा कारण रहता था, वो श्रद्धा से धरती को स्पर्श करती थीं और धरती माता से ही ये वरदान मांगा करती थी कि हमारे बच्चे को स्वस्थ रखना धरती माता। हम भले कुछ भी समझें, लेकिन जो माँ होती है, चाहे वो धरती माँ हो, चाहे हमें जन्म देने वाली माँ हो, सभी माताएँ हम सबका ख्याल रखती हैं। तो हमारी माता जानती थी कि धरती माता ही हमारे बच्चों को बचा सकती है, इसलिए वह सुबह उठ कर के सबसे पहले धरती माता की सेवा करती थी और उसी से अपने बच्चों की रक्षा की प्रार्थना करती थी। अब हम सुबह नहीं उठते थे या आप सुबह नहीं उठते थे तो इस बात को नहीं देखते थे, ना जाने वो अलग चीज़ है, पर आप ये मान लें कि आज भी माताएं ये करती हैं, पर पहले की माताएं बड़े सुबह भोर में उठ करके धरती माता से ही सबसे पहले वंदन करती थी कि हमारे बच्चों का ख्याल रखना, और सबसे पहले उन्हीं की साफ सफाई करती थी। इसलिए हमें पृथ्वी माता से जुड़ के रहना चाहिए, धरती माता से जुड़ के रहना चाहिए और आज हम सबको संकल्प लेना चाहिए कि धरती माता का वंदन हम लोग करेंगे और धरती माता सदा ही हम लोगों की रक्षा करेगी। एक बार पुनः आप सभी को मातृत्व दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं, सभी माताओं को हार्दिक शुभकामनाएं। समय-समय पर हम अपनी माता के साथ, जन्म देने वाली माता के साथ पृथ्वी माता का भी सम्मान करें व उसकी सेवा करें, ताकि इस पूरी सृष्टि में सदा ही हमारे जैसे लोग विचरण करते रहें। हो सकता है कि यदि जिस हिसाब से हम लोग इस पृथ्वी माता का दोहन कर रहे हैं और उसके लिए कुछ कर नहीं रहे हैं, तो हम एक हज़ार साल बाद, दो हज़ार साल बाद हमारी संतानें या हमारा कोई अंश इस पृथ्वी पर नहीं बचेगा। इसलिए मैं एक बार पुनः कहता हूँ, इस धरती माँ की रक्षा करने के लिए भी हम सबको संकल्प लेना होगा। आज की विशेष खबर यहीं तक, बाकी खबरों के लिए पुनः मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, प्रणाम।